नमस्कार, मैं हूं Manmohan Bhatt. उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी पिछले कुछ हफ्तों से उत्तराखंड के अलग-अलग हिस्सों का वो दौरा कर रहे हैं, चाहे वो मैदानी क्षेत्र हो और चाहे घनघोर पहाड़ी क्षेत्र, सभी जनपदों में जाकर स्थानीय मुद्दों की वो समीक्षा कर रहे हैं। अधिकारियों के साथ वार्तालाप हो रहा है और अधिकारियों की बातचीत के साथ-साथ जनता से भी सीधा संवाद करने की कोशिश मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने पिछले कुछ हफ्तों में की है। जब अधिकारियों के साथ समीक्षा उन्होंने की तो कई अधिकारियों को काफी डांट डपट भी सार्वजनिक रूप से होती हुई दिखाई दी है, यानी अधिकारियों के पेच कसे गए। लेकिन साथ-साथ जब जनता से उन्होंने बात कही या करी तो सीधा-सीधा उस जनता का फीडबैक भी लेने की कोशिश पुष्कर सिंह धामी ने की है और अब इसका सीधा असर आने वाले कुछ दिनों में दिखाई दे सकता है। खबर अंदर से यह है कि मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी बड़े प्रशासनिक फेरबदल की दिशा में आगे बढ़ रहे हैं। चाहे जिलों के अधिकारियों की बात हो, पुलिस अधिकारियों की बात हो और चाहे सचिवालय या पुलिस मुख्यालय में महत्वपूर्ण जिम्मेदारियां निभा रहे अधिकारियों की बात हो, कईयों के दायित्वों में बड़ा फेरबदल संभव है। कई जगह नए अधिकारियों की तैनाती होगी और कई अधिकारियों के पर कतरे जाएंगे। इसके लिए पूरा खाका खींचा जा चुका है और बहुत जल्दी मुख्यमंत्री इस फाइल को मंजूरी दे देंगे। इसके बाद नए सिरे से नए साल के स्वागत की तैयारी की जाएगी, यानी 2023 जो टारगेट सेट किया जाएगा उसके हिसाब से नए अधिकारियों को तैनाती मिलेगी। हम सब लोग जानते हैं कि उत्तराखंड में मंत्रिमंडल में फेरबदल या विस्तार की चर्चा भी लगातार जारी है। उसके लिए हाईकमान का आदेश शायद अभी तक नहीं मिला है, इसलिए उस पर अभी मुख्यमंत्री कोई फैसला नहीं ले पाए हैं, या कह, कह सकते हैं कि हिमाचल प्रदेश और गुजरात चुनाव के चलते शीर्ष नेतृत्व कोई फैसला नहीं ले पाया है। लेकिन अब मुख्यमंत्री अपने स्तर से क्या फैसला ले सकते हैं ये हम सबके सामने है। प्रशासनिक फेरबदल मुख्यमंत्री बहुत जल्द कर सकते हैं। इंतजार इस बात का है कि कब वो फेरबदल करते हैं, किस-किस को महत्वपूर्ण जिम्मेदारी मिलती है और किस-किस के पर कतरे जाते हैं, ये देखना अभी बाकी है। साथियों, अगली रिपोर्ट में आपसे फिर मुलाकात होगी, लेकिन जाने से पहले आग्रह जरूर करूंगा, ये रिपोर्ट अगर आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक जरूर कीजिए और इस चैनल पर अगर आप नए हैं या आपने अभी तक इसे अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को भी सब्सक्राइब आप जरूर कर लीजिए। नमस्कार।